जब से बिहार में महागटबंदन की सरकार बनी है तब से ललल फोबिया हो गया है आधरनीय नरेंद्रमोदी को और अमिज साथ को लेकि पोस्टर में कही गई बात गीता पर हाथ रखके भाजबा बोले कि सही है कि ने यह सही है कि भारतिये जन्ता पार्टी के सांसत पर गिनाओने आरोप लगे लेकिन अमिज साथ नरेंद्रमोदी ने बचाओ करते हुए वो महिला पहलमान जो अंतर आश्ट्रे पदक जीती थी वो न्याई के लिए जन्तर मंतर पर गुहार लगा रही थी दिल्ली में बैठीवी सरकार धर्ना अस्तलत उसको अटा रही थी अग कहते है कि भरष्टा चारी एक हो गया कायर प्रदार मंत्री है नमस्कार में किरपासकर आप इंसाइडर लाइब देख रहे हैं आज ग्रिह मंत्री जी का बिहार दवरा हो रहा है पोडिया नवादा के बाद अब मुंगेर जा रहे हैं लखी सराय में गांधी मैदान से हुंकार भरने जा रहे हैं अब एक तरफ आप लोग बिवक्षी एकता की बैठा किये अब ग्रिह मंत्री जी आ रहे हैं बिहार में कह रहे हैं कि बिपक्ष डरा हुआ है आदरनीय ग्रिह मंत्री जी हुंकार रहे ली करें लेकि जनता दल्यू समस्तिय चितकार रहे ली कर रहे हैं चितकार इस संदर्म में कि जब से बिहार में महागटबंदन की सरकार बनी है तब से ललनफोगिया हो गया है आदरणीय नरेंदर मोदिक और अमिश्सा को पूर्णिया आते हैं तब कहते हैं ललनवाओ का नाम हिसुआ आते हैं तब ललनवाओ का नाम अब तो लखी स्राय चले मैं चुनोती दे रहा हूँ आदर्णिये अमिज साजी अगर 56 इंच के राजनितिक वारिस आप हैं सच्चे वारिस हैं अगर आपके कलेजा में दम है तो आप जनता दलिव के राष्ट्रिय अद्यक्ष ललन सिंग के खिलाफ चुनाव लड़िये आपको एहसास मुंगेर की जनता करा देगी कि नाकाम लोगों का जिनोंने युबाओं को रोजगार की बात की जिन लोगोंने समाज के अंदर में पिछडा आती पिछडा और दलितों के साथ जो घोर भेद भाव किया है इन तमाम चीजों का जबाब मुंगेर की जनता देगी और वो तो स्वामी सहजानन सरस्वती और पंडित कारियानन सर्मा किसाना अंदोलन का कर्म भूमी रहा है तो उसे राष्टी विभूती का सम्मान करेगा की नहीं और साथ ही साथ जिरा उपलबधी भी बता दीजिएगा कुछ करी किये हैं की नहीं कुछ एक काम भी तो बताइए कि क्या काम आपने लखिसरा में किया अनकरात्मक बात बोलिएगा तो आपके हर नकरात्मक बात का रानितिक पोस्ट माटम जनता दल्यूग करेगा एक तरफ ग्रिह मंत्री जी बिहार दोरे पे हैं दूसरी तरफ जगा जगा पटना में पोस्टर लग गया पोस्टर किसने लगाया मुझे जानकारी नहीं लेकि पोस्टर में कही गई बात गीता पर हात रखके भाज़पा बोले कि सही है कि नहीं क्या यह सही है कि नरेंद्र मोदी ने यह वाइदा किया था कि बिहार को विशेश दर्जा देंगे विशेश सहायता और विशेश कृपा करेंगे क्या यह सही है कि बीजेपी विधायक दल ने समर्थन किया था विशेश दर्जा का सदन के अंदर में क्या यह सही है कि भारतिय जनता पार्टी के सांसत पर घिनावने आरोप लगे लेकिन अमित्सा और नरेंद्र मोदी ने बचाव करते हुए वो महिला पहलमान जो अंतरास्ट्रिय पदक जीती थी वो अन्याई के लिए जंतर मंतर पर गुहार लगा रही थी और दिल्ली की सरकार दिल्ली में बैठी हुई सरकार धर्ना अस्तलत उसको हटा रही थी प्रदान मंतरी बोले कि आतंक बात पढ़ गया है प्रदान मंतरी बोले कि समाज में राजक्ता पढ़ गया जो है आपके दिल में अतना जो अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट आपका आया है ना अभी करनाट का चुनाओं में उसमें बहुत गंदगी है पुपरा राजित का फ्यफ़डा इनका संक्रमित हो गया है अरे बैस संतुष्टी करन किसको कहते है जो समाज के सारे तबके के लिए काम करते है आप वह गुनागार हैं कि पिछला और अति पिछला बच्चों को चात्रवर्तिक अच्छा एक से आठ बंद कर दिया बाबु जग जीमर नाम चात्रावास योजना बंद कर दिया दस पतिशत जिनको आरक्षन मिल रहा था जिनको आपने बैकवर्ड माना उनको आप स्कॉलर्शिप नहीं दे रहे हैं पूर्खों का अपमान कर रहे हैं तो आपसे बड़ा अपमान करने वाला कौन है इसलिए आप तुष्टी करना आप करिये सत्ता के लिए सतुष्ट होईए जनता देश की जनता दोहजार चौबिस में फरजी सेवक नहीं प्रदान सेवक खोजती है जिस तरीके से कल नितिश कुमार जी और सुसील कुमार मोदी मिलने गए थे इसका कोई माने नहीं है वहां पर जो भी गए ते वहां पर निर्मालक कारे चल रहा आपको बताते हैं कि उसील कुमार मोदीज ने कहा है कि वहां पर हम बहुत दिन हो गया मुलाकात करने के लिए गए हो थे तैसी तमाग खोरों को देखने के लिए इंसाइड राइब देखते रहे